तो चलिए अब हम देखते हैं Self Outer Join क्या होता है। तो जैसे कि मैंने पहले आपको दिखाया था कि इनर ज्वाइन में जो हमारा सेल्फ इनर ज्वाइन होता है, तो मैं यहाँ पे तो यहाँ पे देख पाएंगे sql इनर ज्वाइन मैंने आपको दिखाया था यहाँ पे। तो यहाँ पे इनर ज्वाइन है और हमारा self join था, तो sql self join देखिए अभी यहाँ पे देख पाएंगे। तो इसमें हमने क्या किया था, जो हमारा आ, मैं इसको रन करके भी दिखा देता हूँ। पहले मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, फिर मैं आपको समझाता हूँ मैं क्या यहाँ पे समझा रहा हूँ। तो इसमें क्या किया था कि हमको मैनेजर्स के डिटेल्स चाहिए थे, अगर आपको याद होगा तो। तो मैं यहाँ पे इसको कर लेता हूँ सेलेक्ट, और हमारा एच आर डी बी है ये। अब मैं इसको रन करता हूँ तो आप देखेंगे इसका जो आउटपुट है तो ये इनर ज्वाइन यूज़ हो रहा है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया दोनों टेबल में मैच होंगे तभी आपका आउटपुट आएगा, दोनों टेबल में मैच हो जाएंगे। लेकिन यहाँ पे देख पाएंगे एम्प्लॉय जितने भी हैं यहाँ पे इलेवन, नाइनटीन एम्प्लॉयज़ हैं, लेकिन अगर आप एक्चुअल टेबल में जाएंगे तो वो ट्वेंटी एम्प्लॉयज़ वहाँ पे पड़े हुए हैं। एक एम्प्लॉय कहाँ गए? आप देखिए इनर ज्वाइन यूज़ किया है तो जो मैचिंग है वही आएगा। तो यहाँ पे देखिए मैंने इनर ज्वाइन यूज़ करके इनके मैनेजर्स के डिटेल्स तो निकाल लिए, लेकिन जो हमारे मैनेजर हैं सुरेश, उनकी डिटेल्स आपको यहाँ पे नहीं दिखेगी। तो यही है, इसी, इसी कारण आप Outer Join यूज़ करते हैं। अब जैसे ही मैं कुछ नहीं करूँगा इसमें, मैं क्या करता हूँ लेफ़्ट Outer Join दे देता हूँ, ठीक है, लेफ़्ट मैं यहाँ पे कर दूँगा लेफ़्ट ज्वाइन। अब ये क्या करेगा, एम्प्लॉय टेबल को एम्प्लॉय टेबल से ही जोड़ देगा, ठीक है। लेकिन इस टाइम क्या करेगा, एम्प्लॉय टेबल को पहले प्रायोरिटी देगा, मतलब दोनों टेबल सेम है लेकिन फिर भी ये प्रायोरिटी देगा एम्प्लॉय टेबल को, ताकि सुरेश भी हमारे इसमें इंक्लूड हो जाए। अब मैं इसको रन करूंगा तो देखेंगे, अब, अब देखेंगे आपको प्रायोरिटी मिल गई है लेफ्ट टेबल को। अब यहाँ पे देखिए सुरेश जो है उनकी डिटेल्स यहाँ पे आ गई हैं और टोटल हमारे एम्प्लॉयज़ यहाँ पे देखिए ट्वेंटी हो चुके हैं और इनकी मैनेजर आईडी, एम्प्लॉयर नेम दोनों नल है क्योंकि ये सीईओ हैं कंपनी के। तो इस तरीके से आपको left outer join you know use करना है, या Self Outer Join बोलते हैं, जो टेबल को टेबल से ही जोड़ना और उसकी वैल्यू निकालना, यहाँ पे इस तरीके से ये काम करता है। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो मैं एम्प्लॉय टेबल के बारे में बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन किया हूँ जो इस you know table को यूज़ करके, तो आप जाके वो भी देख सकते हैं।